पूर्व केंद्रीय मंत्री व राजस्थान भाजपा के वरिष्ठ नेता राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने उदयपुर में हुए आतंकी हमले पर एक प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस अवसर पर उन्होंने सरकार पर तुष्टिकरण का आरोप लगाया और पुलिस व्यवस्था पर भी सवाल उठाए। राठौर के अनुसार पुलिस को बार बार सूचित करने के बावजूद पीड़ित को पुलिस सुरक्षा प्रदान नहीं की गई। पूर्व केंद्रीय मंत्री ने इस मामले को एनआईए को सौंपे जाने की भी जानकारी दी और भरोसा जताया कि राष्ट्रीय जाँच एजेंसी मामले की तह तक जाएगी।
कल की जो उदयपुर में घटना हुई है, एक आतंकी हमले में कन्हैया लाल व्यक्ति की गर्दन काट दी गई, निर्मम हत्या कर दी गई। इससे पूरा देश, हर समाज में आक्रोश है, गुस्सा है। राजस्थान के अंदर साधारण लोगों में असुरक्षा की भावना भी है। ये गुस्सा गुस्सा जायज है, लेकिन संविधान के तहत, देश के कानून के तहत और पीसफुल तरीके को पालन करना, शांतिपूर्ण सौहार्द बनाकर कार्रवाई करना, ये बहुत जरूरी है। आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को शुरू करने से पहले भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये अपील है कि पूरे देश के अंदर जो भी घटना हुई है उसके बावजूद शांति का माहौल बना रहे, सौहार्द का माहौल बना रहे। हम सबकी संवेदनाएं कन्हैया लाल जी के परिवार के साथ भी है। आज पूरा देश कन्हैया लाल जी के दर्द में शामिल है। हम उनके परिवार के साथ हैं और ऐसी जितनी भी घटनाएं अभी तक हुई हैं आतंकी हमलों में जो लोग मारे गए हैं, उनके परिवार के साथ पूरा देश खड़ा हुआ है। इस समय भगवान उनके परिवार को हिम्मत दे, दुख सहन करने की शक्ति दे। राजस्थान की राज्य सरकार की जो पिछले साढ़े तीन साल में जिस तरह से उन्होंने कार्रवाई करी है, पूरी तरह से राज्य सरकार इस आतंकी हमले के लिए जिम्मेदार है। ये अपने आप में एक अलग घटना नहीं है। ऐसी घटनाएं बार-बार राजस्थान में हो रही हैं। ऐसे आतंकी संगठन राजस्थान में पनप रहे हैं और राजस्थान सरकार ने डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इनके बढ़ावे के अंदर, इनको प्रोत्साहित करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। एक के बाद एक राजस्थान सरकार के जो फैसले हुए हैं वो साफ तरह से तुष्टिकरण दिखाते हैं।
एक संप्रदाय की तरफ नरमी और दूसरे संप्रदाय की तरफ सख्ती। आप इसी से समझ सकते हैं कि इस घटनाक्रम के अंदर, उदयपुर की इस घटनाक्रम के अंदर सबसे पहले गिरफ्तारी कन्हैया की हुई और कन्हैया लगातार लोकल पुलिस से सिक्योरिटी माँगता रहा, लेकिन उसे सिक्योरिटी नहीं दी गई, बल्कि उसके ऊपर प्रेशर बनाया गया कि वो समझौता कर ले। और आप ताज्जुब करेंगे कि सिक्योरिटी कन्हैया को ना देकर जो हत्यारे थे उनके भाइयों को सुरक्षा दी गई। छह दिन तक जब अपनी दुकान बंद रखी, उसके बाद जिस दिन उसने खोली उसकी हत्या कर दी गई। आप इस बात से भी चौंकेंगे कि यह घटना हुई और राजस्थान के गृह मंत्री, जिनकी अपनी जिम्मेदारी होनी चाहिए, वही जो राजस्थान के मुख्यमंत्री भी हैं और बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है, वो इस घटना को मर्डर कहते हैं, हत्याकांड कहते हैं। जब कोई वीडियो बनाता है इस कांड से पहले और फिर निर्मम हत्या करते वक्त वीडियो बनाता है, उस उन दोनों को वीडियो को जाहिर, जारी करता है, वायरल करता है, वीडियो में खुद ही नहीं अपील भी करता है कि जितने भी भाई बंधु इसको देख रहे हैं वो भी गर्दन अलग कर दें लोगों की। ये जमीनी झगड़े में नहीं होता, ये किसी पैसे के विवाद में नहीं होता। हर चीज को राजनीतिक चादर उड़ाने की कोशिश करते हैं, अपनी जिम्मेदारी समझें। और यह हत्याकांड नहीं, यह सरेआम आतंकी हमला हुआ है। यह देश के पूरे समाज को आतंकित करने के लिए यह कार्रवाई करी गई है। और जैसे मैंने पहले कहा, यह अपने में अकेली अलग घटना नहीं है। ऐसे न जाने कितने व्यक्ति प्रेरित हो रखे हैं, भड़काए हुए हैं, क्योंकि यह घटना अपने आप में अकेली नहीं है। एनआईए ने इसकी इन्वेस्टिगेशन अपने हाथ में ले ली है और अब जहाँ तक ये जो गहरे कनेक्शंस हैं, लिंक्स हैं, उन सब के ऊपर तहकीकात की जाएगी। कौन है जो राजस्थान के अंदर सत्ता में रहकर इनको शय दे रहा है, कौन है जो इनको बढ़ावा दे रहा है। इस तरह के हर कनेक्शन को देश की सुरक्षा कायम रखने के लिए उस पर कार्रवाई होगी। और अंत में एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी अपील करती है कि देश की सुरक्षा जाँच एजेंसियाँ काबिल हैं और अपना काम करेंगी।
22 वर्षों से प्रकाशित मदर इंडिया पत्रिका। पढ़ते रहें देश दुनिया की खबरों के लिए।
छब्बीसवें वर्ष में आपके लोकप्रिय समाचार पत्र इंडिया दर्पण का प्रवेश। आप भेजते रहें अपने क्षेत्र की खबरें। और अधिक खबरों के लिए आप हमारे YouTube channel Dainik India Darpan को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।